योगा ऑफ मून इस सीरीज में आगे बढ़ते हैं। आज हम बात करेंगे केमद्रुम योगा। तो मून कई सारे योगा बनाता है, तो उनमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट योगा है केमद्रुम योगा। वैदिक ज्योतिष आप सीखने में इंटरेस्ट रखते हैं और यदि शेयर बाजार में इन्वेस्ट करते हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। केंद्रुम योगा कैसे फॉर्म होता है, सबसे पहले इंपॉर्टेंट। तो दोस्तों केंद्रुम योगा बनाने के लिए ये एक चार्ट लिया है मैंने, ये मून से रिलेटेड योगा है। यहाँ पर मून की पोजीशन है, तो मून की पोजीशन से ट्वेल्थ हाउस और सेकंड हाउस में, twelfth house and second house में जब कोई भी ग्रह या प्लेनेट ना हो या मून अकेला हो, उसके दोनों तरफ कोई भी प्लेनेट ना हो, तो जो योग बनता है उसे हम केमद्रुम योगा बोलते हैं। मून से ट्वेल्थ हाउस में भी कोई प्लेनेट नहीं है और सेकंड हाउस में भी कोई भी प्लेनेट नहीं है, इसमें राहु और केतु को हम कंसीडर नहीं करके चलते। तो मून से सेकंड एंड ट्वेल्थ हाउस में राहु और केतु के अलावा यदि कोई भी और प्लेनेट नहीं है तो जो योगा बनेगा वो केमद्रुम योगा फॉर्म होता है। ऐसा कहते हैं कि जिस भी नेटिव की कुंडली में केमद्रुम योगा बनता है वो नेटिव की लाइफ में ट्रबल्स होती हैं, परेशानियां होती हैं, अकेला रहता है, उसका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत लो होता है और ये योगा इनऑस्पिशियस होता है। मगर ऐसा हर एक केस में हो ऐसा जरूरी नहीं है। केंद्रम योगा का आपका कैंसिलेशन भी हो जाता है। केंद्रम योगा के कैंसिलेशन के लिए जो कंडीशंस हैं, क्योंकि ज्यादातर एस्ट्रोलॉजर्स केमद्रुम योगा के बारे में बताकर नेटिव को डराते भी हैं, मगर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। केंद्रुम योगा के साथ बहुत सारे लोग बहुत अच्छी प्रोग्रेस भी करते हैं, क्योंकि और दूसरे प्लेनेट की पोजीशन पर भी आपकी लाइफ डिपेंड करती है। किसी भी एक योगा से ना ही तो आपका पूरा फ्यूचर बनता है ना ही बिगड़ता है। कुछ शास्त्रार्थ में ऐसा भी कहा गया है कि यदि मून के साथ, मून के दोनों तरफ कोई भी प्लेनेट नहीं है कोई बात नहीं, मगर मून के साथ कोई भी प्लेनेट बैठा हुआ है तभी भी केंद्रिम योगा कैंसिल आउट हो जाता है, इसका कैंसिलेशन हो जाता है। इसी तरीके से यदि मून को कोई भी ऑस्पिशियस प्लेनेट एस्पेक्ट कर रहा हो या देख रहा हो तभी भी केंद्रिम योगा का कैंसिलेशन हो जाता है। इसी तरीके से मून से यदि नौवें घर में कोई भी प्लेनेट बैठा हो, अभी देखिए ये एक एग्जांपल है, इसमें केंद्रुम योगा बन रहा है इस नेटिव के चार्ट में।
क्योंकि इसके बारहवें घर में भी कोई प्लेनेट नहीं है, सेकंड घर में भी कोई प्लेनेट नहीं है। अब मैं यहाँ से काउंट करता हूँ, one two three four five six seven eight nine. इसके नाइन्थ हाउस के अंदर आपका शनि और मंगल दो प्लेनेट हैं, तो नवे घर में भी यदि उससे कोई भी प्लेनेट हो तभी भी केंद्रुम योगा का कैंसिलेशन हो जाता है। यदि चंद्रमा को कोई प्लेनेट एस्पेक्ट कर रहा हो, एस्पेक्ट के केस में भी केंद्रुम योगा का कैंसिलेशन हो जाता है। तो देखिए इसमें नवे भाव में शनि और मंगल चंद्रमा से बैठा हुआ है, तो इसमें चंद्रमा के दोनों तरफ कोई भी प्लेनेट नहीं होते हुए भी केंद्रुम योगा का कैंसिलेशन हो गया। अब यदि आपकी कुंडली में केंद्रुम योगा है तो एक नेचुरल सा क्वेश्चन अराइज होता है कि इसकी हम क्या रेमेडीज कर सकते हैं। तो रेमेडीज ऑफ केंद्रुम योगा, मैं केवल उन्हीं रेमेडीज में बिलीव करता हूं जो दूसरों के आप परोपकार के लिए कर रहे हैं, किसी इंसान की जिंदगी में फायदा पहुंचाने के लिए कर रहे हैं या प्रार्थना की तरीके से कर रहे हैं, उस तरह की, की रेमेडीज को मैं मानता हूं और मैं चाहता हूं कि सभी लोग उन्हें ही फॉलो करें। इसका सबसे पहले रेमेडी है fast on the day of Purnima for four consecutive years. चार साल तक आप पूर्णमासी का व्रत करें। Begin this fast from a Purnima which is on Monday. सोमवार को जो पूर्णमासी है उस दिन शुरू करें, क्योंकि सोमवार को उसका लॉर्ड जो होता है वो चंद्रमा होता है। और from the day of Chitra nakshatra when it is on Monday, Chitra nakshatra जब भी मंडे को हो उस दिन शुरू कर सकते हैं, या जो पूर्णमासी मंडे को उस दिन से आप चार साल तक सोमवार का व्रत करें, पूर्णमासी का व्रत करें, sorry. Visit a temple on Monday, आप मंदिर जा सकते हैं मंडे को, and for a cow's milk on Shivalinga and worship Lord Shivalinga. सोमवार को ये जनरली बताया जाता है, आप शिवलिंग, शिवलिंग पर दूध चढ़ाएं। अब वो गाय का दूध है तो ज्यादा अच्छा है, नहीं भी अवेलेबल है तो आप दूध जरूर चढ़ाएं और ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। विद रुद्राक्ष माला, माला से आप ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। ये आप दो करेंगे। और एक बहुत आसान है रेमेडी जो ज्यादातर आपके डिफेक्ट है आपकी कुंडली में, जो खराब योग है उन सभी को समाप्त करता है, वो है आपका महामृत्युंजय मंत्र। उसका 108 टाइम्स ऑन योर बर्थडे आप जाप करें। और मैं आपको सजेस्ट करूंगा जो भी एस्ट्रोलॉजी में बिलीव करते हैं, रिलीजन में बिलीव करते हैं, वो सभी लोग महामृत्युंजय का जप करें रोजाना 108 बार। नहा धोकर आप जब भी सुबह मॉर्निंग में इसका एक जगह बैठकर रुद्राक्ष माला ले लें, किसी भी माला से 108 बार आप जप करें, आपकी सभी तरीके की परेशानियों को ये मंत्र दूर करता है। धन्यवाद।